दोस्तों, रावण विभीषण की बेटी से क्यों डरता था? कौन थी विभीषण की बेटी? लंका का महाबली रावण, जिसे तीनों लोकों पर विजय का गर्व था, उसे किस चीज का डर था? क्या कभी आपने सुना है कि रावण जैसा शक्तिशाली योद्धा विभीषण की बेटी से इतना डरता था कि उसकी धड़कनें तेज हो जाती थी? कौन थी वह रहस्यमयी कन्या जिसने रावण के जीवन में एक ऐसा तूफान लाया जो उसकी शक्ति पर भारी पड़ा? आज हम एक ऐसी कहानी को उजागर करेंगे जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। विभीषण की बेटी और रावण के भय की रहस्यमयी गाथा। इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि इसका हर मोड़ आपको चौंका देगा। दोस्तों, क्या सचमुच वह लड़की इतनी शक्तिशाली थी या फिर इसके पीछे था कोई गहरा रहस्य? चलिए शुरू करते हैं इस अद्भुत यात्रा को जो आपको इतिहास के गहरे और छुपे हुए राजों तक ले जाएगी। दोस्तों, विभीषण की बेटी का नाम त्रिजटा था। वह रावण की लंका में रहते हुए भी उसके अत्याचारों के खिलाफ थी। त्रिजटा का नाम सुनते ही रावण की आंखों में डर का साया छा जाता था। पर आखिर क्यों? त्रिजटा केवल विभीषण की बेटी ही नहीं बल्कि एक दिव्य दृष्टि की धनी थी। उसकी भविष्यवाणियां कभी गलत नहीं होती थी। जब रावण सीता को बंदी बनाकर लंका लाया तो त्रिजटा ही थी जिसने सीता को सांत्वना दी और उसे आश्वासन दिया कि श्री राम भगवान अवश्य आएंगे और रावण का अंत निकट है। लेकिन क्या यही कारण था रावण के डर का? तो नहीं, यह केवल एक पहलू था। असली वजह थी त्रिजटा की भविष्यवाणियां। त्रिजटा ने एक दिन रावण से कहा था, तुम्हारा अंत निश्चित और तुम्हारे विनाश की घड़ी भी अब दूर नहीं। जिस दिन तुमने सीता का हरण किया उसी दिन तुम्हारी लंका जलने के लिए अभिशप्त हो गई थी। रावण यह बात सुनकर कांप गया। क्या उसकी खुद की भतीजी ने उसके विनाश की भविष्यवाणियां कर दी थी? त्रिजटा की दिव्य दृष्टि और उसकी साहसिकता ही वह कारण थी कि रावण उसे कभी खुलकर सामना नहीं कर सका। उसे पता था कि त्रिजटा के शब्द केवल शब्द नहीं बल्कि ब्रह्मांड के नियम थे जिन्हें कोई बदल नहीं सकता। लेकिन कहानी यहाँ पर खत्म नहीं होती। त्रिजटा ने केवल रावण के भय को नहीं जगाया बल्कि उसने यह भी साबित किया कि सत्य के मार्ग पर चलने वाले लोग चाहे कितने भी कमजोर क्यों न हो, वे सबसे बड़े ताकतवर को भी झुका सकते हैं। दोस्तों, त्रिजटा माता का जीवन एक ऐसा उदाहरण है जो हमें यह सिखाता है कि सच्चाई और साहस से बड़े से बड़े योद्धा भी भयभीत हो सकते हैं। रावण अपनी शक्ति और अहंकार में कितना भी बड़ा हो, लेकिन विभीषण की बेटी त्रिजटा ने उसे यह एहसास दिलाया कि न्याय और सत्य की शक्ति सबसे बड़ी होती है। यह कहानी आज भी हमें प्रेरणा देती है कि सच्चाई के मार्ग पर डटे रहना ही असली विजय है। तो दोस्तों, यह थी त्रिजटा की कहानी जो हमें बताती है कि कभी-कभी सबसे बड़े योद्धा भी हार मानते हैं जब वे सच्चाई का सामना करते हैं। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो और ऐसी ही और भी रहस्यमयी कहानियों को जानना चाहते हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि यह प्रेरणादायक कहानी सभी तक पहुंच सके। अगली बार फिर मिलेंगे और एक रोमांचक और रहस्यमयी कहानी के साथ। जय श्री राम।